हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का aks education YouTube channel पे। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपीपीएस यानी कि Uttar Pradesh public service commission Prayagraj के द्वारा वैकेंसी निकल के आ रही है, जिसमें ऑल ओवर इंडिया से आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ जो वैकेंसी निकाली गई है वो है लेक्चरर की वैकेंसी है। इसके बारे में पूरा डिटेल इसका ऑफिशियल Notification से आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए इसका ऑफिशियल Notification पे चलते हैं, वहाँ से डिटेल्स आपको बताते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई वो है बेसिक शिक्षा विभाग उत्तर प्रदेश में। तो ये जो वैकेंसी आप यहाँ से डाउनलोड एडवर्टाइजमेंट कर सकते हैं, Apply Now का लिंक भी यहाँ पे मिल जाएगा, जो कि डिस्क्रिप्शन में आपको डायरेक्टली प्रोवाइड कर दिया गया है। तो इसके Notification भी चलते हैं, वहाँ से डिटेल में आपको बताते हैं। तो यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं, lecturer male female government inter college examination 2020 के रिगार्डिंग यहाँ पे Notification जारी किया गया है। तो यहाँ पे अप्लाई करने के लिए आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन का डेट दिया गया कि 22 दिसंबर 2020 से यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन आप डाल सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ी पेमेंट की बात करते हैं तो 18 जनवरी 2021 तक एप्लीकेशन फ़ी पे कर सकते हैं। और यहाँ पे लास्ट डेट जो है सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन का दिया 22 जनवरी 2021 तक आप इसमें एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। बात करते हैं कि इसमें आपको अप्लाई कैसे करना है, तो ऑनलाइन एप्लीकेशन का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा और यहाँ पे स्टेप आपको दिया है, इस स्टेप को आपको फॉलो करना है। वहाँ पे जाकर के आप अप्लाई कर सकते हैं कि फर्स्ट स्टेज, उसके बाद सेकेंड स्टेज में आपको क्या फिल करना है, थर्ड स्टेज के बारे में दिया गया है। इसी तरह से आपका एप्लीकेशन फ़ी उसके बाद पेमेंट करना है। जैसा कि आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, अनरिजर्व्ड है, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शंस है, अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं तो एक सौ पच्चीस रुपये एप्लीकेशन फ़ी आपको देने होंगे। और बाकी यहाँ पे कैटेगरी वाइज अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं यानी एस सी एस टी हैं तो आपको पैंसठ रुपये एप्लीकेशन फ़ी देने होंगे। हैंडीकैप्ड हैं तो आपको पच्चीस रुपये एप्लीकेशन फ़ी देने होंगे। एक्स सर्विस मैन है तो आपको पैंसठ रुपये एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे देने होंगे। अगर आप अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पे जनरल में ही काउंट किया जाएगा, लेकिन उत्तर प्रदेश के निवासी हैं, किसी कैटेगरी से आते हैं यानी एस सी एस टी हैं, ओ बी सी हैं, तो आपको यहाँ पे छूट मिल जाता है कैटेगरी का। उसके बाद यहाँ पे दिया गया कि मॉडिफाई सबमिटेड एप्लीकेशन को आप किस तरह से मॉडिफाई कर सकते हैं। इसी तरह से आगे देख सकते हैं नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पे दिया गया है कि मेल ब्रांच में किस सब्जेक्ट में कितनी वैकेंसीज यहाँ पे निकाली गई है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं Hindi है, English, physics, chemistry, biology, maths, Sanskrit, economics, civics, geography, उसके बाद यहाँ पे हिस्ट्री, सोशियोलॉजी, एजुकेशन और उर्दू कॉमर्स की बात करते हैं तो यहाँ पे वैकेंसीज निकाली गई। टोटल यहाँ पे कुल मिलाकर नौ सौ इक्यानवे वैकेंसी है। इसी तरह से फीमेल ब्रांच की बात करते हैं तो सब्जेक्ट वाइज यहाँ पे चेक कर सकते हैं, टोटल चार सौ बिरासी वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई, कैटेगरी वाइज दिया गया आपको वैकेंसी डिटेल। यहाँ पे देख सकते हैं पे स्केल की बात करें तो तिरानवे सौ से लेकर के आपका चौंतीस हज़ार आठ सौ ग्रेड पे आपका अड़तालीस सौ लेवल एट का रहने वाला है। यहाँ पे बाकी डिटेल्स रिजर्वेशन के बारे में दिया गया है कि उत्तर प्रदेश के निवासी हैं, किसी कैटेगरी से आते हैं, आपको छूट यहाँ पे मिल जाता है। आगे यहाँ पे डिटेल जानकारी दी गई है, इसका लिंक जो डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके Hindi और English दोनों में ही इस Notification को पढ़ सकते हैं। यहाँ पे आपके मैरिटल स्टेटस के बारे में दिया गया कि आप अगर मैरिड कैंडिडेट हैं तो आपके लिए क्या इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे दिए गए आप चेक कर सकते हैं। बात करते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो यहाँ पे दिया गया नेम ऑफ द पोस्ट और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो कि इसेंशियल है, यानी कि कम से कम आपके पास ये डिग्री होनी ही चाहिए तभी आप इसमें एलिजिबल हो पाएंगे। तो यहाँ पे दिया गया है कि अगर आप स्नातकोत्तर यानी पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री आपने रिलेटेड सब्जेक्ट में किया हुआ है तो आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं लेक्चरशिप के लिए। आगे यहाँ पे चेक कर सकते हैं प्रेफरेंस किनको यहाँ पे दिया जाएगा, तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि आपने राजकीय या मान्यता प्राप्त प्रशिक्षण विद्यालय से एल टी डिप्लोमा या फिर भारत के विद्युत स्थापित किसी भी विश्वविद्यालय से शिक्षा शास्त्र में स्नातक उपाधि किया है तो आपको यहाँ पे प्रेफरेंस मिलेगा। उसके बारे में यहाँ पे दिया कि प्रादेशिक सेना में कम से कम दो वर्ष की अवधि तक सेवा की हो या फिर राष्ट्रीय कैडेट कोर का बी प्रमाण पत्र आपके पास है तो प्रेफरेंस आपको यहाँ पे मिल जाता है। एज लिमिट की बात करते हैं तो यहाँ पे दिया गया है कि एक जुलाई 2020 के अकॉर्डिंग काउंट होगा। मिनिमम आपका 21 साल होना चाहिए और 40 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इसके अलावा रिलैक्सेशन जो है आपको अपर एज में मिल जाता है अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं कि आपका प्रीलिम्स एग्जामिनेशन होगा, उसके बाद मेंस एग्जाम जो रिटर्न होने वाला है उसका फिर से आपको एप्लीकेशन फॉर्म डालना होगा, जिसका कि एप्लीकेशन फ़ी दो सौ पच्चीस रुपये रखे गए हैं। बाकी कैटेगरी वालों के लिए जो एस सी एस टी हैं उनके लिए एक सौ पाँच रुपये एप्लीकेशन फ़ी रखे गए हैं। तो यहाँ पे डिटेल आप चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, तो आप एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई करने से पहले इसको डिटेल में पढ़ लीजिएगा, तभी जाकर के अप्लाई यहाँ पे कीजिएगा। आगे यहाँ पे डिटेल आपको जनरल इंस्ट्रक्शंस के बारे में देखने को मिल जाता है। तो जनरल इंस्ट्रक्शंस कुछ आपको दिए गए हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म से रिगार्डिंग। उसके बाद आपको डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में दिया गया है, तो यहाँ पे सारी डिटेल्स चेक कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे गाइडलाइंस देखने को मिल जाता है, फोटोग्राफ्स और सिग्नेचर के बारे में आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, साइज और इसका जो है किस फॉर्मेट में आपको अपलोड करना है। उसके बाद यहाँ पे आगे आपको सिलेबस भी देखने को मिलता है, एग्जाम पैटर्न देखने को मिल जाता है। बाकी आप यहाँ पे डिटेल चेक कर सकते हैं, सारी डिटेल इसमें प्रोवाइड कर दी गई कि जनरल स्टडीज़ में आपको क्या क्या पूछा जाएगा और यहाँ पे ऑप्शनल सब्जेक्ट के बारे में दिया गया है जो कि मेंस एग्जाम में आपका रहने वाला है। तो सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। आप यहाँ से सारी डिटेल्स चेक कर सकते हैं कि कौन कौन से सब्जेक्ट में क्या क्या सिलेबस आपका यहाँ पे रखा गया एग्जामिनेशन के लिए। तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ऑल ओवर इंडिया से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप एलिजिबल हैं तो अप्लाई जरूर करें। इसमें काफ़ी बढ़िया वैकेंसी निकाली गई। टोटल वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पे चौदह सौ तिहत्तर पदों पे वैकेंसी निकाली गई है। तो दोस्तों Apply Now का लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहाँ पे जाकर के आप इस पेज पर आकर के अप्लाई यहाँ से कर सकते हैं। तो आज के अपडेट में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, नया है चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। कोई डाउट हो कमेंट कीजिए। Thanks for watching this video.